हेलो दोस्तों, मैं हिमांशु पांडे आपका अपने यूट्यूब चैनल Gyan star में एक बार फिर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं बताऊंगा कि class 10th के मैथमेटिक्स के कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है जो हर साल आपके बोर्ड एग्जाम में वहां से क्वेश्चंस आते ही आते हैं और अच्छे मार्क्स क्वेश्चन आते हैं। बच्चों की प्रिपरेशन अच्छी है मानता हूँ, लेकिन बच्चे ये चीज़ जानना आपको बहुत ज़रूरी है कि किस चैप्टर से कौन सा क्वेश्चंस आता है और उन क्वेश्चंस के आने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं। तो मैं इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ कि इम्पोर्टेंट टॉपिक कौन कौन सा है, ठीक है, और वो टॉपिक किस चैप्टर से है, आप लोग वहाँ से उस टॉपिक को पढ़ लीजिए। तो पूरे साथ में वीडियो को बने रहे। और हाँ दोस्तों, मेरे मनोबल को बढ़ाने के लिए वीडियो को प्लीज़ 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 लाइक और शेयर कर दिया कीजिए, जिससे कि हमारा भी मनोबल बढ़ता रहे। मैं आपको समय समय पर वीडियो लाता रहूँ। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को दोस्तों। सबसे पहले मैं लिखा है मैथमेटिक्स टेक्स्ट बुक लिया हूँ class 10th का, ठीक है, ये सब आपके पास होगा। लेटेस्ट बुक से ही पढ़िए। कई बार बच्चे क्या करते हैं कि बुक मैं देखता हूँ पुराना लेते हैं और यहाँ पर देखिए लिखा रहता है उनका इस वाले पोर्शन में, नए एन सी ई आर टी खरीदने जाएँ तो लेटेस्ट एन सी ई आर टी कर दिए न्यू सिलेबस के आधार पे। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कई बच्चे खरीदे रहते हैं तो ये ऐसे खरीदे रहते हैं, यहाँ पे बस 2006 लिखा रहता है, 2022 नहीं लिखा रहता है। तो ये देख के बुक खरीदिएगा कि यहाँ पर 2022 लिखा हो, ठीक है दोस्तों। पहली बात तो ये, और इसी बुक से पढ़िएगा आप लोग, क्योंकि अब समय नहीं है। जो बच्चे पढ़े हैं तो ठीक है, जो बच्चे नहीं पढ़े हैं वो लोग इस बुक से पढ़ें और टॉपिक टू टॉपिक पढ़ें। मैंने आपको ट्रायंगल का टॉपिक जो बीपीटी थ्योरम उसको दिया है, उस पर बेस्ड क्वेश्चन भी मैं सॉल्व कराऊंगा समय समय पर। तब तक के लिए मैं आपको ये अपडेट दे दे रहा हूँ दोस्तों। यहाँ मैं ला रहा हूँ आपको सिलेबस कंटेंट पे, क्या सिलेबस कंटेंट है यहाँ पर देखिए। सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक कहाँ है जहाँ से बड़े बड़े क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है दोस्तों। तो मैं यहाँ से ला रहा हूँ, देखिए ये आपके लेटेस्ट सिलेबस के आधार पर सब कुछ दिया हुआ है, ठीक है। जिसे मैं ला रहा हूँ ट्रिग्नोमेट्री में, ठीक है। ट्रिग्नोमेट्री में देखिए आपका हाइट एंड डिस्टेंस, ये topic height and distance topic must है दोस्तों। यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आते ही आते हैं, एक क्वेश्चन मस्ट है लॉन्ग में आएगा। तो इस टॉपिक को खूब अच्छे से पढ़ लीजिएगा, जिसमें क्या बताया गया है, जिसमें एंगल ऑफ एलिवेशन बताया गया है, ठीक है, आपका एंगल ऑफ आपका डिप्रेशन बताया गया है। इन सारे एंगल के बारे में सॉल्व हुआ है। इसमें कई सारे क्वेश्चन, जैसे मान लीजिए इसमें किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, उस तरह के क्वेश्चन आप सॉल्व कर लीजिएगा। जैसे मान लीजिए यहाँ पे एक टावर है, ठीक है, इसके सामने कुछ दूरी पर आपके, एक मिनट, यहाँ पर एक टावर है, ठीक है, इसके कुछ दूरी पर एक आपके बिल्डिंग खड़ा है, इस बिल्डिंग से टावर के हेड और टावर के टॉप का एंगल जो कुछ बन रहा है, ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। यहाँ पर बिल्डिंग का हाइट दिया होगा, टावर की पूरी हाइट आपसे पूछ रही होगी। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपके फाइव नंबर्स में आते हैं। अगर छोटे नंबर आएंगे क्वेश्चंस तो किस तरीके से आते हैं, मान लीजिए यहाँ पर एक डिस्टेंस कोई बिल्डिंग है ये दूरी पर, ऐसा क्वेश्चन आएगा, बस इस सिंपल सा क्वेश्चन आ जाएगा किसमें आपके एक से दो नंबर में। तो यहाँ से मैं बोल दूंगा दोस्तों कि जो हाइट एंड डिस्टेंस टॉपिक्स है, यहाँ से बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चंस पूछते हैं और एकदम पूछते ही है, तो आप इसको पढ़ लीजिएगा दोस्तों, ठीक है। और आगे बताता हूँ दोस्तों, इधर आइए, एरिया रिलेटेड टू सर्कल, ये टॉपिक मतलब पहले तो इस सिलेबस बहुत बड़ा था इसका, लेकिन अब सिर्फ एक ही एक्सरसाइज में इसको निपटा दिया गया है न्यू एन सी आर टी में, ठीक है। तो कोई बात नहीं, हम उसी हिसाब से पढ़ेंगे। तो एरिया एंड सेक्टर से आप सेगमेंट्स, आप सर्कल से यहाँ से क्वेश्चन आपको पढ़ना है कि आपका सर्कल का, एक मिनट, हाँ, यहाँ से आपको क्वेश्चन पढ़ना है area of sector and segment का। यहाँ पर क्या बताया गया है कि सेक्टर सेगमेंट क्या होता है, ठीक है, इस हिसाब से क्वेश्चन बताया गया कि ये आपका सेक्टर है। फिर आपका ये बताया गया कि ये वाला पोर्शन आपका सेगमेंट कहते हैं, माइनर सेगमेंट मेजर सेगमेंट बोलते हैं, माइनर सेक्टर मेजर सेगमेंट बो, सेक्टर बोलते हैं। इसका एरिया कैसे निकालते हैं, थीटा अपन, हाँ, थीटा इंटू टू, थीटा अपन तीन सौ साठ इंटू टू पाई आर करके, ऐसे सबका क्वेश्चन दिया हुआ है। इसको मैं वीडियो आपको कराऊंगा, सिर्फ वही क्वेश्चन कराऊंगा जो बोर्ड एग्जाम में आने के चांसेस हैं। तो यहाँ से आप इस टॉपिक को पढ़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन मस्ट है कि मोस्ट बोर्ड एग्जाम में पूछता है, ठीक है दोस्तों। आगे आते हैं, तो ये आपका एरिया रिलेटेड टू सर्कल हो गया। सर्कल से क्वेश्चंस एक दो नंबर में आते हैं। हाइट एंड डिस्टेंस हो गया। ट्रिग्नोमेट्री से एक जो क्वेश्चंस आएंगे आपके लॉन्ग में, इसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मस्ट है कि आता है एक नंबर में, एक से एक नंबर में क्वेश्चन मस्ट है। लॉन्ग क्वेश्चन में हाइट एंड डिस्टेंस आएगा, मैं लॉन्ग क्वेश्चन की बात बोल रहा हूँ, ठीक। बाकी इंपॉर्टेंट तो सारे लेसन है। यहाँ से आ जाता हूँ, ट्राइंगल की बात कर लेता हूँ। ट्राइंगल तो मोस्ट इंपॉर्टेंट chepter है, यहाँ से लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स आते ही आते हैं। तो कैसे कैसे क्वेश्चंस यहाँ पे आते हैं देखिए, जैसे ट्राइंगल का मैं अभी जस्ट बीपीटी प्रूफ करवाया हूँ, तो बीपीटी ही आपका आ जाएगा प्रूफ करने के लिए। स्टेटमेंट याद कर लीजिएगा इसका, एकदम अच्छे से स्टेटमेंट याद कर लीजिएगा। इसमें ये बोला गया है कि जो if a line parallel to draw one side then remaining two side are in same ratio. इस तरीके से आपका ये आपका ट्रायंगल बीपीटी है। सिमिलर फिगर्स किस तरीके से फाइंड करते हैं, सिमिलर फिगर में आपके क्राइटेरिया ऑफ सिमिलर फिगर से याद करिएगा। जो आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसमें ट्रायंगल में, वह है similar figure, similarity of triangle, ठीक है। यहाँ से आपके क्वेश्चंस पूछते हैं। बीपीटी याद कर लीजिएगा क्योंकि बीपीटी से क्वेश्चंस पूछते हैं ट्रायंगल से, लॉन्ग क्वेश्चन में बात बोल रहा हूँ, ठीक है। एपी से भी क्वेश्चंस आते हैं, छोटे छोटे क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। आगे हम बात कर लेते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन। क्वाड्रेटिक इक्वेशन से दोस्तों एक क्वेश्चन फाइव नंबर में फिक्स है, लॉन्ग क्वेश्चन।
तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन को अच्छे से पढ़ लीजिए। अच्छे कौन कौन से क्वेश्चन इसमें, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में वर्ड प्रॉब्लम वाले क्वेश्चंस आपके मस्ट हैं। वर्ड प्रॉब्लम वाले क्वेश्चंस आपके मस्ट है, वहाँ से पूछता ही है क्वाड्रेटिक इक्वेशन से क्वेश्चन। वर्ड प्रॉब्लम तो तैयार रखिए, बहुत बच्चों का वर्ड प्रॉब्लम नहीं तैयार होता है, आता हुआ क्वेश्चन छूट जाता है। तो वर्ड प्रॉब्लम पर अच्छा खासा आप अपनी पकड़ बना लें, ठीक है। कैसे कैसे पकड़ बनाना मैं वीडियो बनाऊंगा क्वाड्रेटिक इक्वेशन का। आगे आते हैं दोस्तों, linear pair of linear equation in two variable. यहाँ से ग्राफ वाला क्वेश्चन नहीं आता है, यहाँ पर आपके क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड हटा दिया, सब्स्टिट्यूशन मेथड यहाँ से क्वेश्चन इस, इस मेथड से आता है, ध्यान दीजिएगा। सब्स्टिट्यूशन मेथड और एलिमिनेशन मेथड से लॉन्ग क्वेश्चन में आंसर आता है। एक बात और दोस्तों, यदि यहाँ से लॉन्ग क्वेश्चन पूछेगा तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन से नहीं पूछेगा, वर्ड प्रॉब्लम वाला। अगर यहाँ से, तो यहाँ पर सब्स्टिट्यूशन मेथड का क्वेश्चन कैसे पूछता है, लॉन्ग में एक कहानी दे देगा, उस कहानी को पढ़ना होता है आपको, दो इक्वेशन बनाना होता है, दोनों इक्वेशन को या तो सब्स्टिट्यूशन मेथड से सॉल्व करना होता है या तो एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करना होता है। वहाँ पे ये नहीं लिखा रहता है इस प्रॉब्लम को एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व कीजिए फिर सब्स्टिट्यूशन मेथड से सॉल्व कीजिए। आप जैसे उस प्रॉब्लम को इक्वेशन बना लिए, जैसे मन करे वैसे सॉल्व कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। पॉलिनोमियल से क्वेश्चन छोटे छोटे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, जैसे sum of polynomials, product of polynomials, तो इसी यहाँ से क्वेश्चन छोटे छोटे आते हैं। तो ये आप लोग इसको देख सकते हो छोटे नंबर में। लॉन्ग क्वेश्चंस वहीं से आता है। बाकी रियल नंबर से, रियल नंबर में आपके केस बेस्ड स्टडी क्वेश्चंस यहाँ से आते हैं, ध्यान दीजिएगा। केस बेस्ड स्टडी क्वेश्चंस यहाँ आते आते हैं। यदि हम सीबीएसई बोर्ड की बात करें, यूपी बोर्ड की बात करें दोस्तों, तो वहाँ पर भी आपके रियल नंबर से क्वेश्चंस अच्छे खासे आते हैं, ठीक है। जितना मैंने बताया दोस्तों कि लॉन्ग क्वेश्चंस जो हैं आपके यहीं से आते हैं। Linear pair of linear equation पढ़ लीजिएगा, क्वाड्रेटिक इक्वेशन का वर्ड प्रॉब्लम पढ़ लीजिएगा लॉन्ग क्वेश्चंस के लिए, ठीक है। अर्थमेटिक में छोटे छोटे क्वेश्चंस आते हैं, ट्राइंगल में लॉन्ग क्वेश्चंस आते हैं आपके, कोऑर्डिनेट में भी नहीं आते लॉन्ग क्वेश्चंस, ठीक ना। ट्रिग्नोमेट्री में आपके हाइट एंड डिस्टेंस से लॉन्ग क्वेश्चन आते हैं, सर्कल से लॉन्ग क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। एरिया रिलेटेड सर्कल से भी लॉन्ग क्वेश्चन आते हैं। तो इसमें किस किस तरीके से लॉन्ग क्वेश्चन आते हैं आप ये जानने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो में आकर के ज़रूर देखें। मैं वहाँ बताता हूँ कि कौन कौन से लॉन्ग क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में आने के चांसेस हैं। तो लॉन्ग क्वेश्चन के लिए इस टॉपिक को पढ़ना मस्ट है। कौन कौन से टॉपिक मैं फिर रिवाइज करा रहा हूँ, ठीक है। लॉन्ग क्वेश्चन के लिए एरिया रिलेटेड टू सर्कल, इसमें जो लॉन्ग क्वेश्चन था उसको हटा दिया, इसमें मेल्टिंग वाला क्वेश्चन ख़त्म कर दिया है। इसमें जस्ट यही है कि ये आपका कोई सर्कल है, ये आपका आ, सेक्टर है, इसका एरिया फाइंड कीजिए, ठीक है। तो दो से तीन नंबर में एक क्वेश्चन आएगा आपका। लॉन्ग क्वेश्चन सर्कल से आएगा, सर्कल से कौन से आएंगे आपके प्रूफ करने के लिए आ सकता है, कैसे कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि कोई सर्कल बना हुआ है, ये, ये आपके ट्रायंगल हैं, इस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से लॉन्ग क्वेश्चन क्वेश्चन यहाँ से आएगा, आ सकते नहीं है, मतलब सर्कल से लॉन्ग क्वेश्चन आएगा। तो एक टॉपिक यहाँ से मैंने बता दिया सर्कल का लॉन्ग क्वेश्चन आएगा। फिर हमने बताया दूसरा कि ये ट्रिग्नोमेट्री से लॉन्ग क्वेश्चन आएगा, दो हो गया।
ठीक है। उसके बाद आते हैं हम लोग ट्राइंगल से लॉन्ग क्वेश्चन आएगा, तीन क्वेश्चन हो गया आपका। उसके बाद हम मस्ट ही वहाँ से आना ही आना है आपका, ठीक है। क्वाड्रेटिक क्वेश्चन से लॉन्ग क्वेश्चन आएगा और यहाँ से पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन से लॉन्ग क्वेश्चन, पाँच छः क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन होते हैं जो यहीं से आना ही आना है। बाकी केस बेस्ड स्टडी क्वेश्चंस के लिए आपका यदि सीबीएसई बोर्ड के आप छात्र हैं तो फर्स्ट लेसन से आएगा, केस बेस्ड स्टडी क्वेश्चन यहाँ से आता है। और यहाँ से केस बेस्ड स्टडी क्वेश्चन जो ये यहाँ से case based study question CBSE board की बात कर लें तो ज़्यादा पूछता है आपका एपी से, case based study question AP से, ठीक है। यूपी बोर्ड में केस बेस्ड स्टडी क्वेश्चन नहीं पूछता है, तो वहाँ से इसमें से आने के चांसेस नहीं हैं। जो मैंने बताया आप उतना पढ़ लेते हो तो आप एग्जाम में अच्छे मार्क्स स्कोर कर ले जाओगे दोस्तों। तो अच्छे और भी कंटेंट पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल पर आकर के विजिट कर सकते हैं। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, लाइक भी कर लें और साथ साथ शेयर भी कर दें। ये इसलिए कहा जाता है क्योंकि आप ये काम करते हैं, बस थोड़ा सा आपका कुछ पैसा भी नहीं लगेगा, शेयर कर देंगे, आपका समय भी नहीं जाएगा। जैसे वीडियो देख रहे हो वैसे शेयर कर दीजिए, ठीक है दोस्तों। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।